तेरे बारे में तो सबसे सुना है सबको पता है कि तू अप्सरा है।
मैं तो यहाँ नहीं रहती लेकिन पूजा के टाइम हर साल आ जाती हूँ।
Shraddha Kapoor, जिनकी स्त्री टू इन दिनों खासा चर्चा में है और इसकी वजह बॉलीवुड के सबसे बुरे दौर में भी उनकी फिल्म का एक महीने तक सिनेमा के पर्दे पर टिके रहना है। पिछले महीने 15 अगस्त को रिलीज हुई इस फिल्म में जिस तरह श्रद्धा साल में सिर्फ एक बार पूजा के दौरान नजर आती हैं, ठीक वैसा सा ही कुछ हाल उनका बॉलीवुड में भी है। उनके 15 साल लंबे करियर में उन्हें रणबीर कपूर के अलावा कभी किसी और बड़े बॉलीवुड स्टार जैसे सलमान खान, शाहरुख खान, आमिर खान, अक्षय कुमार या अजय देवगन के साथ काम करते हुए नहीं देखा गया है। क्या ये मात्र एक संयोग है या उनके खिलाफ बॉलीवुड में कोई षड्यंत्र रचा गया है, या उनके पिता वेटरन एक्टर शक्ति कपूर का पुराना एमएमएस उनकी सफलता की राह में रोड़ा बना हुआ है? napo kid होते हुए भी अपनी फिल्मों से प्रोड्यूसर को अच्छी कमाई करवाने वाली श्रद्धा के करियर को क्यों डैमेज करने की कोशिश की जा रही है और वो कौन लोग हैं जो इस मुहिम में शामिल हैं? श्रद्धा कैसे करती हैं इन सब से अपना बचाव? किस्सा में बात आज इसी पर। 3 मार्च उन्नीस सौ सत्तासी को मुंबई में वेटरन एक्टर शक्ति कपूर के घर जन्मी shraddha kapoor का बॉलीवुड डेब्यू आजकल के स्टार किड्स की तरह लार्जर देन लाइफ नहीं हुआ था। उन्होंने साल 2010 में आई फिल्म तीन पत्ती से बॉलीवुड में कदम रखा, लेकिन अमिताभ बच्चन, आर माधवन और राइमा सेन जैसे उस वक्त के बड़े स्टार्स के साथ स्क्रीन शेयर करने के बाद भी श्रद्धा को इस फिल्म से कोई खास पहचान नहीं मिली। इसके बाद साल 2011 में वो यशराज बैनर के अंडर बनी फिल्म लव का दी एंड में नजर आई, लेकिन उनकी ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर कोई खास कमाल नहीं कर पाई। शुरुआती दो फिल्में फ्लॉप देने के बाद श्रद्धा अपने बॉलीवुड करियर के उस मुकाम पर आ गई थी जहां उन्हें अपनी तीसरी फिल्म को बहुत सोच समझकर साइन करना था, क्योंकि ये तीसरी फिल्म उनके करियर की आखिरी फिल्म भी हो सकती थी। लेकिन इस तीसरी फिल्म को चूज करने में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो था उनका यशराज फिल्म्स के साथ साइन किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट, जिसके मुताबिक श्रद्धा को यशराज फिल्म्स के साथ तीन फिल्में करना कंपलसरी था। इसके अलावा इस कॉन्ट्रैक्ट के खत्म होने से पहले श्रद्धा किसी और फिल्म प्रोडक्शन कंपनी के साथ कोई फिल्म नहीं कर सकती थी। इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट यशराज फिल्म्स अपने सभी आर्टिस्ट के साथ करता है, जिसमें अनुष्का शर्मा से लेकर रणवीर सिंह जैसे बड़े नाम शामिल हैं। यश चोपड़ा के छोटे बेटे उदय चोपड़ा को अगर छोड़ दिया जाए तो यश राज फिल्म्स के अंडर लॉन्च किए गए ज्यादातर आर्टिस्ट अपने करियर में मोर देन एवरेज तो परफॉर्म कर ही रहे थे। ऐसे में यश राज फिल्म्स को ड्रॉप करना श्रद्धा के लिए बहुत रिस्की हो सकता था। अपने करियर की तीसरी फिल्म को चूज करने के लिए श्रद्धा के पास आशिकी 2 का ऑफर आया, जो कि 1990 में आई राहुल रॉय स्टारर आशिकी का रीमेक थी, जबकि आशिकी खुद 1937 में आई एक American cult classic film a star is born का अडेप्टेशन थी। अ स्टार इज बॉर्न और आशिकी दोनों ही अपने जमाने की सुपर हिट फिल्म्स थी, इसलिए आशिकी 2 के हिट होने के चांसेस काफी ज्यादा थे।
और इस वक्त श्रद्धा को अपने करियर को पुश देने के लिए ऐसी ही किसी फिल्म की जरूरत थी। लेकिन इस फिल्म को साइन करने के लिए श्रद्धा को यशराज फिल्म्स के साथ किया हुआ तीन फिल्म्स का कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने की जरूरत थी और इस कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ने का मतलब था the most successful banner of Bollywood यानी यशराज फिल्म्स के साथ हमेशा के लिए अपने रिश्ते खराब करना। लेकिन श्रद्धा ने इस क्रूशियल टाइम पर एक बोल्ड डिसीजन लिया और यशराज फिल्म्स के साथ अपना कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक करके आशिकी टू को साइन कर लिया। उनका ये डिसीजन उनके करियर के लिए बहुत अच्छा साबित हुआ, क्योंकि साल 2013 में आई उनकी आशिकी टू उस साल की ब्लॉकबस्टर फिल्म रही, जिसने shraddha kapoor और आदित्य रॉय कपूर को रातों रात स्टार बना दिया।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना।
आशिकी टू ही श्रद्धा के करियर में 100 करोड़ का बिजनेस करने वाली पहली फिल्म बनी। लेकिन इन सब अचीवमेंट्स के लिए श्रद्धा को इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। श्रद्धा के कॉन्ट्रैक्ट ब्रेक करने के बाद से यशराज फिल्म्स ने श्रद्धा से दूरियां बना ली और उसके बाद से आज तक कभी उन्हें यशराज फिल्म्स की किसी भी फिल्म में नहीं देखा गया। यशराज फिल्म्स द्वारा साइलेंटली बैन किए जाने के बावजूद श्रद्धा को बॉलीवुड में फिल्म्स मिलनी बंद नहीं हुई। उन्होंने हैदर, एक विलन, हाफ गर्लफ्रेंड, छिछोरे और बागी जैसी तमाम बेहतरीन फिल्मों में अपने काम से लोगों को अपना फैन बना लिया। कुछ अच्छी फिल्में करने के बाद श्रद्धा ने अभी बॉलीवुड में ग्रो करना शुरू ही किया था कि तभी साल 2016 और 2017 में उनकी दो बड़ी फिल्में रॉक ऑन टू और ओके जानू रिलीज हुई और इन दो फिल्मों के रिलीज होते ही श्रद्धा को एक बार फिर बॉलीवुड इंडस्ट्री के दो एस्टैब्लिश फिल्म प्रोडक्शन कंपनी की तरफ से साइलेंटली बैन कर दिया गया। साल 2016 में आई रॉक ऑन टू में फरहान अख्तर उनके को स्टार थे और ये फिल्म उन्हीं के बैनर एक्सेल एंटरटेनमेंट के द्वारा बनाई गई थी। इस फिल्म के शूट के दौरान shraddha kapoor और फरहान अख्तर के अफेयर्स की खबरें काफी चर्चा में थी, लेकिन श्रद्धा के फादर एक्टर शक्ति कपूर को वो रिलेशन पसंद नहीं था, इसलिए श्रद्धा को फरहान से ब्रेकअप करना पड़ा था। इसी ब्रेकअप की वजह से श्रद्धा एक्सेल एंटरटेनमेंट से बैन कर दी गई। इसके अलावा इसी ब्रेकअप की वजह से श्रद्धा टाइगर बेबी फिल्म से भी बैन कर दी गई, क्योंकि ये प्रोडक्शन हाउस फरहान अख्तर की बड़ी बहन जोया अख्तर ओन करती हैं। यानी साल 2017 आते आते श्रद्धा बॉलीवुड के तीन बड़े बैनर से बैन की जा चुकी थी और इसके अलावा अन्य बड़े बैनर्स भी उन्हें अपनी फिल्म्स के लिए अप्रोच नहीं कर रहे थे। लेकिन फिर भी श्रद्धा अपने करियर में ग्रो करती रही, जिसका कारण था उनका फिल्म स्क्रिप्ट सिलेक्शन। उन्होंने बाकी napo kids की तरह इजी कैरेक्टर्स को कभी प्रेफरेंस नहीं दी। उन्होंने हमेशा उन फिल्मों को चूज किया जिसमें उनका कैरेक्टर यूनिक और चैलेंजिंग था, जैसे कि हसीना पारकर, हैदर या छिछोरे में हमने उनका वर्सटाइल कैरेक्टर देखा है।
मेरी ज़िंदगी के हर कदम पे आपके पैरों के निशान हैं।
श्रद्धा बाकी बॉलीवुड हीरोइंस की तरह बहुत ज्यादा लाइमलाइट में या बॉलीवुड पार्टीज में तो नजर नहीं आती हैं, लेकिन फिर भी श्रद्धा इंस्टाग्राम पर इंडिया में सेकेंड मोस्ट फॉलोड पर्सन है, जिसका कारण श्रद्धा का लोगों के साथ इंटरेक्ट करना है। उनको हमेशा पैप्स के साथ खाना शेयर करते हुए और डाउन टू अर्थ बिहेव करते हुए देखा जा सकता है। श्रद्धा की इमेज इंडियन ऑडियंस के मन में एक नेक्स्ट डोर गर्ल की इमेज है। साथ ही श्रद्धा ने अपने सोशल मीडिया का यूज अपने ऑडियंस से कनेक्ट रहने के लिए बखूबी किया है। शायद यही वजह है कि लोग श्रद्धा को इतना पसंद करते हैं और बॉलीवुड के बड़े बैनर्स के साथ काम करे बिना भी श्रद्धा ने आज अपनी एक अलग जगह बनाई है इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में। क्या आपको भी लगता है कि शाहिद कपूर के बाद shraddha kapoor वो दूसरी सफल बॉलीवुड आर्टिस्ट हैं जिन्होंने napo kid होते हुए भी इंडस्ट्री में अपना मुकाम अपने दम पर हासिल किया है? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। स्त्री 2 की सक्सेस के बाद आप श्रद्धा को उनकी आने वाली फिल्म नो एंट्री सीक्वल में देख सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching Moongfali Talkies. You are always welcome to share your feedback and suggestions.